नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NewUTKARS IAS YouTube channel में। आइए सुबह के बजे हुए ग्यारह, आप सभी आ जाइए लाइव लाइव चैट में आप लोग शामिल होइए और जैसे जैसे मैं प्रश्न पढ़ूँ उनके उत्तर भी देते रहिए। आज का जो मेरा टॉपिक है उत्तर प्रदेश स्पेशल का पार्ट टू होगा। इससे पहले मैंने एक बार वीडियो बना चुका हूँ, ये उसका पार्ट टू होगा, आप उसको देखिए। इसमें काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संग्रह किया गया है। कल का जो मैं रहेगा मैं बता दूँ, Indian Geography का पार्ट थ्री आने वाला है, तो कल का जो टॉपिक Indian Geography रहेगा। आज का जो टॉपिक मैंने बताया है UP SPECIAL है। तो जिस तरीके से आप लोग देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि आप लोग पूरे से वीडियो, वीडियो देखा कीजिए, अंत तक देखा कीजिए, मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिए। ऐसा नहीं कि आपको समय है तो आप ग्यारह बजे ही देखिए, बाकी आपके पास जब भी समय मिलता है आप उनमें आप शामिल होइए। मैं देखता हूँ कि जो बाद के लोग देखते हैं वो उत्तर नहीं देते हैं, तो आप कम से कम जो बाद में देखते हैं वो भी उत्तर दीजिए। आप सभी लोग उत्तर दीजिए, दिया कीजिए। और कई लोगों का कहना है कि इसके उत्तर भी दे दिए जाए, आंसर की वगैरह भी इसकी। दरअसल बात यह है कि जैसे मैं अभी देख रहा हूँ, जितने लोग जितने लोग लाइव देख रहे हैं, अगर सबको उत्तर पता चल जाए तो लगभग लोग अभी गायब हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जितने लोग देख रहे हैं वो भी गायब हो जाएंगे, इसलिए मैं आंसर की वगैरह इसकी मैं नहीं देता हूँ, इसलिए मैं आपको बैठ के इसके उत्तर बताता हूँ। इसी तरीके से आप भी जब आंसर की वगैरह दे दी जाएगी तो मैं जैसे मान लीजिए क्वेश्चन एक का मैंने आपको सी है, उसमें मैंने आपको दे दिया कि सी ही सही होगा, तब क्या होगा कि आपको एक्सप्लेनेशन उसका आपको पता ही नहीं चलेगा कि जो मैं उससे एक्स्ट्रा चीज़ें बताता हूँ उनको आपको पता ही नहीं चल पाएगा। तो जैसे चल रहा है मेरे हिसाब से सही चल रहा है, इसलिए आप लोग इसको देखा कीजिए। और जब मैंने बताया कि जब मैं पच्चीस प्रश्न नोट कर सकता हूँ तो कम से कम आप भी नोट कीजिए, यह है आपके लिए ही। तो कम से कम आप पच्चीस प्रश्नों को तो नोट ही कर लीजिए। जो मैं प्रश्न पढ़ता हूँ उनके उत्तर भी आप लोग तुरंत के तुरंत टिक कर लिया कीजिए। नोट करने के बाद में आप दोबारा वीडियो भी देख सकते हैं, वीडियो तो पड़ी रहती है, आज देखिए, कल देखिए, परसों देखिए, जब भी आपको टाइम मिलता है उस वीडियो को देखिए। उसके बाद में उनको नोट कर लीजिए, उसको नोट करने के बाद उनको टिक कर लीजिए। मैंने कई बार आपसे बता चुका हूँ, जो गलत हुए उनकी स्ट्रेटजी आप हमें बताइए कि आपकी क्या स्ट्रेटजी है, उनको जो गलत होने उनके लिए आप क्या करते हैं। तो कहने का मतलब यही कि जो गलत होने उनको आप सही करने की कला आपके अंदर आ जाएगी। बस आप कह सकते हैं कि आपका जो एग्जाम में प्रदर्शन है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो कल चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए आइए क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक देखिए क्या कह रहा है, काफ़ी अच्छे प्रश्न है, UP SPECIAL के हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, उसको हम देखते हैं। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? अच्छा प्रश्न है। तो इसका जो उत्तर ऑप्शन है आपके सामने सत उन्नीस सौ सत्तानवे, दो हज़ार, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ सत्तासी। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो उन्नीस सौ बानवे सही हो जाएगा, पहले का सी सही है। फिर एक क्वेश्चन नंबर टू है, यूपी में सर्वाधिक संतरे की पैदावार कहाँ होती है? तो संतरे की पैदावार ऑप्शन है आपके सामने लखनऊ है, प्रतापगढ़ है, उन्नाव है, सहारनपुर है। तो इसका उत्तर जो सही हो जाएगा सहारनपुर में हो जाएगा। दरअसल आप जानते हैं कि जो संतरा होता है वो भूमध्य सागरीय जलवायु जहाँ पे पाई जाती है वहाँ पे ज़्यादा, ऐसा नहीं कि सिर्फ भूमध्य सागरीय जलवायु में पाया जाता है, लेकिन ज़्यादा की बात करेंगे तो जहाँ पे भूमध्य सागरीय जलवायु होती है वहाँ पाया जाता है। नींबू प्रजाति का पौधा है। और चूँकि आप जान रहे हैं कि भूमध्य सागरीय जलवायु की जो खास विशेषता है वो क्या होती है, ठंड के समय बारिश। तो आप जानते हैं कि जब ठंडी के समय में जो बारिश होती है, भारत में जो क्रम है वो पश्चिम से पूर्व की ओर बारिश घटती जाती है, अर्थात जो पश्चिमी क्षेत्र होता है उसमें बारिश ज़्यादा होती है, पूर्व की तरफ वो घटता चला जाता है। तो आप देखेंगे यूपी के संदर्भ में देखेंगे तो सबसे पहले जो बारिश होगी वो सहारनपुर के एरिया में ही होती है, इस वजह से वहाँ पर संतरे की खेती ज़्यादा की जाती है।
नेक्स्ट है, यदि कोई व्यक्ति जून के महीने में, अच्छा प्रश्न ये भी है, पढ़िए इसको आप, उसका उत्तर दीजिए। यदि कोई व्यक्ति जून के महीने में बरेली से झांसी आता है, कोई व्यक्ति जून के महीने में बरेली से झांसी आता है तो उसे निम्न में से कौन अंतर देखने को मिलेगा, मतलब उसमें क्या अंतर उसको देखने को मिलेगा। तो देखने में आप क्या अंतर मिलेगा, ऑप्शन आपके सामने है, दिन की अवधि बढ़ेगी, और बी है दिन की अवधि घटेगी, सी है कोई अंतर नहीं रहेगा, डी है इनमें से कोई नहीं। तो जैसा आप जान रहे हैं कि जून का महीना हो या कोई महीना हो, जैसे बरेली है तो बरेली यूपी का उत्तरतम एरिया है, तो उत्तरी क्षेत्र में स्थित है बरेली। तो जब आप नीचे की ओर आएंगे, मतलब उत्तरी यू, यूपी से जब नीचे की ओर जब आप आएंगे तो इसका मतलब है आप भूमध्य रेखा के समीप आ रहे हैं। जैसे जैसे आप या कर्क रेखा कह सकते हैं, नीचे की आएंगे तो मतलब भूमध्य रेखा के समीप आएंगे। और आप जान रहे हैं कि जैसे जैसे दक्षिण आते जाएंगे दिन की अवधि बढ़ती चली जाएगी। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो सही हो जाएगा चार का ए। आप जान रहे हैं सूरज कर्क से और मकर रेखा के बीच में ऊपर नीचे होता रहता है। तो जब गर्मी, आप जान रहे हैं कि उत्तरी जो यूपी है वहाँ पर जो समय है उसके अकॉर्डिंग आप जैसे दक्षिण की ओर जाते जाएंगे, विषुवत रेखा की ओर जैसे बढ़ेंगे, समय की अवधि क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। आप किसी भी टाइम हो, ऐसा नहीं जून में दिसंबर में भी आएंगे तब भी आप जैसे जैसे नीचे की ओर आएंगे तब भी दिन की अवधि बढ़ेगी। और बाकी आप जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर किसी महीने में भी आए तब भी क्या होगा, उसकी दिन की अवधि बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ेगी, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, लेकिन अंतर आपको देखने को जरूर मिलेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्न में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। ऑप्शन के हिसाब से आपको उत्तर देना है। पहला है A Hardoi, B Sonbhadra, C Badaun, D Sitapur है। तो अब बताइए इसका कौन सा उत्तर सही हो जाएगा। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो सोनभद्र सही हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन में मैंने लखीमपुर खीरी दिया नहीं है तो लखीमपुर सबसे बड़ा है, लेकिन दूसरे क्षेत्रफल की बात करेंगे तो सोनभद्र का आता है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो बी सही हो जाएगा, पाँच का बी। फिर क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम क्या होगा। तो आपको बताना है कि कुछ जिले दिए गए उनका उत्तर से दक्षिण सही क्रम आपको बताना है। तो उत्तर में आप देखें, मैं ऑप्शन आपके सामने पढ़ रहा हूँ, आप एक एक करके उनको पढ़िए और उत्तर दीजिए। देखिए UP SPECIAL को पढ़ने के लिए मैपिंग आपको इसमें भी आनी चाहिए। कई प्रश्न में मैप पे आधारित हैं तो उनमें मैप पे भी आपके फोकस होना चाहिए, मैप पे आप फोकस करेंगे। और जो भी पढ़िए यूपी में, मान लीजिए आप कुछ वन्य अभ्यारण्य पढ़ रहे हैं या कुछ जनसंख्या से संबंधित कुछ जनगणना पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं, तो एक मैप दिमाग में लाइए, उसके आधार पे आप उनको नोट कर लीजिए, उसके नीचे उसी से रिलेटेड एक छोटा सा मैप तुरंत बना लीजिए यूपी का। तो जैसे आप एक दो बार बनाएंगे मैप की प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आपको बिना देखे ही मैप बना लेंगे। तो उसी तरीके से कोशिश कीजिए, अगर जब बना लेंगे तो थोड़ा आसानी हो जाएगी समझ में। वैसे मैंने बोला कि सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ है, तो आप जौनपुर तुरंत आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। तो आपको एक पता होना चाहिए कि जौनपुर पड़ेगा कहाँ, इस तरीके से।
तो इसका जो क्वेश्चन नंबर छः के ऑप्शन देखिए, पहला है फैजाबाद गोंडा सुल्तानपुर, बी ऑप्शन है गोंडाबाद फैजा सुल्तानपुर, फैजाबाद सुल्तानपुर गोंडा बी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है सुल्तानपुर फैजाबाद गोंडा, फिर डी ऑप्शन है गोंडा फैजाबाद सुल्तानपुर। तो आप जान रहे हैं जब उत्तर से आएंगे तो जो पहले पड़ेगा क्या, गोंडा, गोंडा के बाद पड़ेगा फैजाबाद, फैजाबाद के बाद पड़ेगा सुल्तानपुर। तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, गोंडा फैजाबाद सुल्तानपुर। आप मैप में देखेंगे तो आपको दिखेगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जिला बिहार से सीमा नहीं बनाता है? तो आपको बताना है कि कौन सा जिला है, यूपी का कौन सा ऐसा जिला है जो बिहार से सीमा नहीं बनाता है। आपका दिमाग तुरंत बिहार के बॉर्डर पे, मतलब यूपी का जो बॉर्डर है उस पर जिलों पे पहुंच जाना चाहिए। तो आप देखिए कौन सा नहीं बनाता है, गाजीपुर, मऊ, सोनभद्र, चंदौली। आप जान रहे हैं कि जो मऊ है वो सीमा नहीं बनाता है, तो मऊ इसका उत्तर सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, यूपी का कौन सा जिला अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है? तो आपको बताना रहेगा अवनालिका अपरदन। अवनालिका अपरदन क्या होता है, जब नदी वगैरह के क्षेत्रों में जब मान लीजिए मिट्टी वगैरह ढीली होती, बारिश वगैरह होती, तो जब जो ढीली मिट्टी क्या होती कट जाती है और नदियाँ क्या होती इधर उधर बहना शुरू हो जाती हैं, जिनसे क्या होता है उनकी गहरी गहरी घाटियाँ बन जाती हैं और एक बीहड़ जैसा बन जाता है, तो उसी को बोलते हैं अवनालिका अपरदन। अवनालिका अपरदन की बात करेंगे तो दक्षिण के क्षेत्र में देखें तो चंबल नदी सबसे ज़्यादा अवनालिका अपरदन बनाती है, तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो चंबल बनाती है। तो चंबल के क्षेत्र में देखेंगे तो इटावा आपको देखने को मिलेगा। तो इटावा में क्या है कि वहाँ पर अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित जो जिला है वो है इटावा, याद रखिएगा इटावा। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर आठ हम पढ़ चुके हैं, इनके उत्तर आप देते रहिए, जो भी मैं पढ़ रहा हूँ इनके उत्तर वगैरह आप तुरंत देते रहिए, काफ़ी अच्छे प्रश्न हैं और मैक्सिमम प्रश्न आप कर लेंगे, मुझे पता है। UP SPECIAL का जो मैक्सिमम पोर्शन होता है वो लोग कर ले जाते हैं। तो कुछ प्रश्न होते हैं, दरअसल UP SPECIAL में आपको फंसाया कहाँ जा सकता है, या तो कोई नया प्रश्न बन जाए जो आपको ज्ञान से ही परे हो, कोई पूछ लिया जाए आपको पता ही नहीं, हमने कहीं पढ़ा नहीं फैक्ट, हो सकता है करंट अफेयर का कोई क्वेश्चन आप ना पढ़े हो पूछ लिया जाए। और तीसरा जो होता है वो आपको फंसाया जा सकता है किसमें, तथ्यों के आधार पर आपकी ये तथ्य सही ये गलत है उस पर फंसाया जा सकता है। चौथा जो कह सकते हैं फंसाया जा सकता है वो सन पूछ लेगा। सनों से सबको दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा सन किसी को याद नहीं रहता है, इसलिए जो प्रमुख प्रमुख सन हो उनको कम से कम तो याद रखिए, योजनाओं से रिलेटेड सन वगैरह उनको याद रखिए, वो सब लोग नहीं कर पाते हैं, इसलिए सन पे आप थोड़ा सा फोकस कीजिए। जो वर्ष पूछ लिया जाएगा कि किस योजना किस वर्ष की है या कौन सी अकेडमी कब स्थापित हुई थी, उसका वर्ष पूछ लिया जाएगा, तो वर्षों में आपको कन्फ्यूजन किया जा सकता है, तो उसको आप थोड़ा फोकस कीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन है नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, हम आठ नंबर क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, अब हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो कौन सा कथन सही है आप बताइए कौन सा सही है। तो इसमें दिया हुआ है, पहला है मानसून काल में वर्षा की मात्रा पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ती है। दूसरा है शीतकाल में वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ती है।
तो आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है, आप बताइए कौन सा सही है। इसमें देखिए ले मानसून काल में वर्षा की मात्रा पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ती है, सही है, क्योंकि जो वर्षा है वो पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, इसका मतलब है पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ रही है, पहला तथ्य सही है। दूसरा, शीतकाल में वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ती है, ये भी सही है, क्योंकि अब जान रहे पश्चिम से पूर्व की ओर घटती है, इसका मतलब पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ती है। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सी हो जाएगा, पहला और दूसरा दोनों सही है। मतलब आप जान रहे हैं अगर जो मैं पश्चिम पूर्व से पश्चिम में देता तो आप सही कर ले जाते। इस वजह से कहने का मतलब है तथ्यों को घुमाया जा सकता है, उसकी कोशिश कीजिए। मैं जान रहा हूँ अच्छा ठीक ठाक लोगों को इसका उत्तर पता भी होगा, लेकिन नहीं पता है तो कोई घबराने की बात नहीं, बस तथ्यों को ध्यान दीजिए और उसका उत्तर कीजिए। इसीलिए कहते हैं जब एग्जाम हॉल में जाइए तो अपना दिमाग पूरा खोल के जाइए और आपके क्या पूछा जा रहा है उसको अच्छे से पहले प्रश्न पढ़िए, तभी उसको प्रश्न को अटेंड कीजिए। तो इसका जो नौ का होगा वो सी सही हो जाएगा। फिर उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी अट्ठारह सौ उनसठ में कहाँ से कहाँ तक चली थी, तो आपको बताना है इसका उत्तर। ऑप्शन है आपके सामने Lucknow Varanasi, B Meerut Bareilly, C Prayagraj Kanpur, D Jhansi Kanpur. तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो इलाहाबाद से कानपुर, मतलब प्रयागराज से कानपुर के मध्य में चलाई गई थी, तो याद रखिएगा इलाहाबाद से कानपुर या प्रयागराज से कानपुर। फिर नेशनल पैराशूट ट्रेनिंग कॉलेज कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने आगरा, मेरठ, लखनऊ, रायबरेली। तो इसका उत्तर सही हो जाएगा वो हो जाएगा आगरा। फिर देखिए सन से संबंधित मतलब वर्षों से संबंधित प्रश्न आ गया, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? राज्य दुग्ध उत्पा दुग्ध परिषद उन्नीस सौ छिहत्तर, किसान मित्र योजना दो हज़ार एक, किसान वृद्धावस्था पेंशन योजना दो हज़ार चार, राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद उन्नीस सौ तिहत्तर। तो आपको बताना है कौन सुमेलित नहीं है। तो इसमें जो आप देख रहे हैं किसान वृद्धावस्था पेंशन योजना, ये दो हज़ार चार लिखा हुआ है, गलत है, ये दो हज़ार तीन की योजना है। तो ये जो बारह का क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में कौन सा कथन सही है? इसमें आपको बताना है काली नदी, मतलब जो शारदा नदी को काली बोलते हैं, काली नदी सीतापुर के बसरा या ब्रह्मघाट के निकट घाघरा नदी में मिल जाती है, पहला तथ्य है। दूसरा है गोमती नदी गाजीपुर के कैथी स्थान पर गंगा में मिल जाती है। तो इसमें से कौन सा सही कौन गलत है? तो काली नदी सीतापुर के बसरा ब्रह्मघाट में मिल जाती है, सही है। फिर दूसरा है गोमती नदी गाजीपुर के कैथी स्थान पर गंगा मिलती है, ये भी सही है। ये तो इसका मतलब है इसमें जो तेरह का बी वाला ऑप्शन एक और दो दोनों सही हो जाएगा। कहने का मतलब यही है कि ये सभी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ आपको पूरा मैंने आपको जाइए तो UP SPECIAL की प्लेलिस्ट में आपको सब चीज़ें मिल जाएंगी। मैं कई बार आपसे कह चुका हूँ, उस प्लेलिस्ट को आप जाइए देखिए, उस प्लेलिस्ट को देख लेंगे तो मैक्सिमम प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ हम आते हैं। लाल बहादुर शास्त्री गन्ना किसान संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कानपुर, आगरा, गोंडा, लखनऊ। तो कानपुर, आगरा, गोंडा, लखनऊ कहाँ पर है? तो ये इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो हो जाएगा लखनऊ, इसका उत्तर सही हो जाएगा, लखनऊ में है। तो नेक्स्ट निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है आपके सामने, देखिए जैसे दिया हुआ है ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी, कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर, तेल शोधन कारखाना Aligarh, diesel locomotive works Varanasi. तो अब जान लें तेल शोधन कारखाना अलीगढ़ में ना होकर के मथुरा में है, तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो सी सही हो जाएगा, मथुरा, मतलब तेल शोधन कारखाना अलीगढ़ ना होकर के मथुरा है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का विशाल मैदानी क्षेत्र किन दो नदियों के मध्य में स्थित है? जी उत्तर प्रदेश का विशाल मैदानी क्षेत्र है, तो मतलब कि आपको ये बताना है सरल तरीके से बात करें तो कौन सी नदी यूपी के पश्चिम में बहती, कौन सी नदी यूपी के पूर्व में बहती है, ये आपको सीधे शब्दों में बताना है। तो आप देखते हैं क्या कह रहा है, गंगा घाघरा, गंडक यमुना, गंगा यमुना, गोमती गंगा, तो ये चार ऑप्शन है। तो आप जान रहे हैं कि जो भारत की जो मतलब यूपी की जो पश्चिमी सीमा है वहाँ पर यमुना नदी दिल्ली और देखेंगे तो सीमा बनाती है, तो पहला तो ये हो गया। इस तरफ आप देखेंगे तो कुशीनगर के क्षेत्र में आप देखेंगे कुशीनगर महाराजगंज के आसपास जो सीमा बनाती है वो गंडक बनाती है। तो इन दो नदियों के बीच में यूपी का पूरा मैदानी क्षेत्र स्थित है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा सोलह का बी हो जाएगा, गंडक और यमुना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, आपको बताना है कौन सुमेलित नहीं है। पशुपालन विभाग उन्नीस सौ चौवालीस, मत्स्य विभाग उन्नीस सौ छाछठ, दुग्ध विभाग उन्नीस सौ छिहत्तर, उत्तर प्रदेश भूमि सुधार निगम उन्नीस सौ पचहत्तर। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वही उत्तर प्रदेश भूमि सुधार निगम उन्नीस सौ पचहत्तर जो दिया हुआ ये अठहत्तर का है, यही उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, अब वायु अपरदन से प्रभावित, वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित होने वाले जिले कौन से हैं? तो आपको बताना है कौन से वायु प्रदूषण से सर्वाधिक प्रभावित हैं। ऑप्शन आपके सामने मथुरा आगरा, अलीगढ़ मथुरा हाथरस, इटावा औरैया, हमीरपुर झांसी, चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि मरुस्थल भारत में है कहाँ। सबसे भारत में मरुस्थल थारी मरुस्थल है। थार मतलब राजस्थान, तो राजस्थान से बाउंड्री लगाते हुए जिलों के नाम याद रखिए। तो बाउंड्री की बात करेंगे तो राजस्थान से जो बाउंड्री लगाते हैं दो जिले हैं, एक है आगरा, दूसरा है कौन सा, मथुरा। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा अट्ठारह का ए, आगरा और मथुरा, मतलब अट्ठारह का ए ऑप्शन सही है। तो ये अच्छा प्रश्न है, इसको आप थोड़ा समझिए। कह रहे हैं कि जैसे जैसे धीरे धीरे वक्त बढ़ता चला जा रहा है उस तरीके से मरुस्थलीकरण की समस्या बढ़ती चली जा रही है और मरुस्थलीकरण बढ़ रहे हैं। मरुस्थलीकरण के साथ साथ आप देखेंगे तो समंदर का लेवल भी बढ़ता चला जा रहा है। समुंदर का लेवल भी आप देखेंगे तो धीरे धीरे बढ़ता चला है। हर जगह की समस्या है। तो खैर अभी हम UP SPECIAL में इसका जिक्र नहीं करना चाहते हैं, बाकी जब नेक्स्ट वीडियो में आएंगे तो हम इन सब के Indian Geography में हम इन सब के बारे में भी चर्चा करेंगे, बाढ़ वगैरह प्रभावित क्षेत्रों की भी हम बात करेंगे। अट्ठारह का ए जो है मथुरा आगरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है उन्नीस, उन्नीस में निम्न में कौन से कथन सही है। पहला आपको दिया हुआ है कूट के आधार पर इसका उत्तर आपको बताना है। पहला दूसरा कथन दिया गया, फिर नीचे कूट दिए गए हैं। पहला है थारू लोग हिंदू धर्मानुयायी हैं। फिर थारू लोग परंपरा अनुसार दीपावली को खुशी के रूप में मनाते हैं। दो ऑप्शन दिए गए हैं, या मुझे पता है मैक्सिमम लोगों को इसका उत्तर पता होगा। तो इसका जो सही हो जाएगा वो ए हो जाएगा, ए का फर्स्ट मतलब कि सिर्फ एक सही है। थारू लोग परंपरा अनुसार दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं, खुशी के रूप में नहीं मनाते हैं। तो इसका जो उन्नीस का होगा वो पहला सही हो जाएगा ए।
फिर अब बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? तो इसका उत्तर है श्रावस्ती, वैशाली, सारनाथ, कुशीनगर। तो इसका उत्तर सही हो जाएगा कुशीनगर। फिर हम आएंगे क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है उसको हम देखेंगे। देखिए ये वन सर्वेक्षण Report से संबंधित है। इससे पहले मैंने एक इंडियन, जब मैंने वन सर्वेक्षण Report बनाई थी उसमें यूपी के आंकड़ों को भी उसमें मैंने सम्मिलित किया था। वन सर्वेक्षण Report हर दूसरे वर्ष पे आती है, तो ये जो Report जो आई थी उसमें मैंने वीडियो बनाया था। बाकी आप जाइए इस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो पहला लिंक जो है वो आपको यही मैं Report का वीडियो का लिंक डाल दूंगा, आप उसको जाइए देख लीजिए। वन सर्वेक्षण Report आपको उसमें मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक वही है। नेक्स्ट है वन सर्वेक्षण Report 2019 के अनुसार भौगोलिक क्षेत्रफल का कुल वनावरण कितना है? तो किसकी बात हो रही है? यूपी की हो रही है वन सर्वेक्षण Report, क्योंकि हम UP SPECIAL की बात करें तो मतलब यूपी का डाटा है। तो वनावरण यूपी का कितना है? तो देखिए ऑप्शन है पाँच दशमलव सात तीन, छः दशमलव एक पाँच, आठ दशमलव दो सात, सात दशमलव तीन दो परसेंट है। तो आपको बताना है कि यूपी का कितने भौगोलिक क्षेत्रफल का कितने परसेंट पर वन है। तो इसका उत्तर जो हो जाएगा वो बी सही हो जाएगा, छः दशमलव एक पाँच परसेंट पर वन है, मतलब काफ़ी कम है। जो कहा, कहा जाता है कि पच्चीस परसेंट जो है वो वनावरण होना चाहिए, तो वनावरण पच्चीस परसेंट ये तो काफ़ी कम है पच्चीस परसेंट से, तो यूपी में काफ़ी कम वन है। नेक्स्ट प्रतिशतता की दृष्टि से यूपी में न्यूनतम वन कहाँ है? देखिए ये भी वन Report से संबंधित प्रश्न है, आप देखिए इसको। संत रविदास नगर, मैनपुरी, देवरिया, चंदौली। तो आप जान रहे हैं संत रविदास नगर में सबसे कम वन पाए जाते हैं, ये इसका उत्तर सही हो जाएगा, तो बाईस का ए सही हो जाएगा। फिर देखिए आगे न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? ये क्वेश्चन जो है वो जनसंख्या से रिलेटेड है। जनसंख्या के ऊपर भी मैंने UP SPECIAL वीडियो बना रखा है, आप जाइए उसको देखिए, वहाँ पर आपको ये वीडियो मिल जाएगा। और उस वीडियो में जब आप देखेंगे तो पूरी जानकारी उसमें दी गई है, जितने भी इंपॉर्टेंट तथ्य फैक्ट आते हैं परीक्षाओं में जनसंख्या से संबंधित, क्योंकि जान रहे हैं आप यूपी में जनसंख्या में आपको प्रश्नों में घुमाया जा सकता है, क्योंकि जनसंख्या जल्दी किसी को तैयार हो नहीं पाती है और इतने फैक्ट रहते हैं कि तुरंत भूल भी जाता है। और खैर अभी कुछ दिनों बाद 2021 की जनगणना जब होना शुरू होगी तो उसके नए आंकड़े आएंगे। फिलहाल जो अभी जो जनगणना चलती है उसके 2011 के आंकड़ों को सम्मिलित किया जाता है, तो 2011 के आंकड़ों को हमें देखना है। तो यूपी में नगरीय जनसंख्या कितने परसेंट, हाँ देखिए सॉरी, न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम महिला साक्षरता बलरामपुर, श्रावस्ती, बदायूं, बहराइच। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा वो बी श्रावस्ती सही हो जाएगा, श्रावस्ती में सबसे कम महिला साक्षरता है। नेक्स्ट है यूपी में नगरीय जनसंख्या कितने परसेंट है? तो नगरीय जनसंख्या यूपी में कितनी है? तो ऑप्शन है बाईस दशमलव दो सात, चौबीस दशमलव आठ नौ, छब्बीस दशमलव सात सात परसेंट, बीस दशमलव दो दो परसेंट। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही है। तो इसका जो उत्तर सही हो जाएगा ए सही हो जाएगा, बाईस दशमलव दो सात परसेंट है। अब इसी में अगर ग्रामीण जनसंख्या पूछ ली जाए तो सौ में से इतना घटा दीजिए, जितना आएगा वो ग्रामीण जनसंख्या हो जाएगी। तो इसका जो चौबीस का होगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इसको आप देखिए।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस के हम अंतिम प्रश्न की ओर आ चुके हैं। आप लोग अपना धैर्य बनाए रखिए, उत्तर जरूर दीजिए पच्चीस का भी, और काउंट करके मुझे बताइए। पिछले वीडियो में काफ़ी ज़्यादा लोगों ने बताया कि उनके कितने आ रहे हैं। मैं समझ रहा था कि जो World Geography का जो पेपर है वो काफ़ी लोगों को टफ लगा है, उसके उत्तर लोग नहीं कर पाए। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको नए प्रश्न सीखने को मिले कि आप जो उनको नहीं कर पाए, आप उनको क्या करेंगे, आप उनको आप तैयार कर लेंगे। अगर जो मैं ऐसा प्रश्न बनाता कि मान लीजिए UP SPECIAL में पच्चीस प्रश्न है और पच्चीस में पच्चीस कर लेते तो आपको ज्ञान का मिलता, कुछ नहीं मिलता। लेकिन अगर जो आप बाईस कर लेते, दो छूट जाते, तो आप जो छूट गए हैं आपके बाईस सही हैं, दो छूट गए हैं, तो आप क्या करेंगे, उन दो क्वेश्चनों को अच्छे से तैयार कर लेंगे, तो आपको दो प्रश्नों का लाभ तो हो ही जाएगा। तो कहने का मतलब यही है कि आपको अपना ज्ञान बढ़ाना है, उसी उद्देश्य से पेपर बनाया जाता है। बहुत ज़्यादा टफ नहीं किया जाता है कि आप एक भी ना कर पाएँ, और आपको हतोत्साहित करने के उद्देश्य से पेपर नहीं बनाया जाता है, आपको उत्साहित करने के उद्देश्य से बनाया जाता है। नए नए प्रश्न, नया नया संकलन आपको मिले ताकि आप उन भीड़ भाड़ से दूर रहें जहाँ पर क्या बताया जाता है कि आपको रिपीटेड प्रश्न कराया जाता है। मैक्सिमम आप जाएंगे तो आपको क्या किया जाता है कि जो टेस्ट सीरीज वगैरह जो चलती हैं, आप देखिए मैक्सिमम रिपीटेड प्रश्न रहते हैं, और जो नए बनते हैं वो ऐसे बनते हैं जिनका कोई औचित्य ही ना हो। तो कहने का मतलब यही कि आपको एक अच्छा मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है, इसलिए इन सबको आप क्या कीजिए, अच्छे से कीजिए, और जो गलत है उनके आप उत्तर बताइए हमें कि कितने गलत हो रहे हैं। तो मैं देखूं, क्योंकि क्या होता है कि जब हम पेपर टेस्ट होने के बाद हम देखते हैं कि मान लीजिए किसी के पच्चीस में बीस सही हुए, पाँच गलत हुए, तो मुझे लगता है कि हाँ ठीक है, एक लेवल गैप, कितने लोगों को नए प्रश्न सीखने को मिले और कितने लोग, कितने लोगों का कैसा स्तर है, हमें देख उस फिर उसी अकॉर्डिंग अगला टेस्ट बनाया जाएगा। मैं किसी का नाम लूँ या ना लूँ, लेकिन आप अपने उत्तर जरूर हमें बताया कीजिए कि आपके टोटल कितने सही हो रहे हैं। उसी तरीके से हम क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ हम आए हैं, जैसे सर्वाधिक एस टी आबादी किस जिले में है। ऑप्शन आपके सामने मिर्जापुर है, हाथरस है, मऊ है, सोनभद्र है। तो आप जान रहे हैं सर्वाधिक एस टी आबादी में कहाँ देखने को मिलती है, सोनभद्र में मिलती है। तो ये तो हो गई बात, मतलब कि पच्चीस का जो है वो डी ऑप्शन सही है, सोनभद्र। तो ये रहा आज, आज का टेस्ट। कल हम मिलेंगे नए टेस्ट के साथ, जो होगा Indian Geography का टेस्ट। काफ़ी अच्छा टेस्ट है, और उस टेस्ट में क्या किया जाएगा, प्रश्नों के कह सकते हैं कि एक लहजे की दृष्टि से काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संकलन किया जाएगा। ज्योग्राफी आप लोग थोड़ा पसंद भी करते हैं, मैंने बताया जैसे, तो आप लोग जैसे मैंने पिछले वीडियो में पूछा था कि आप लोग बताइए मुझे कौन सा टेस्ट आगे शुरू किया जाए, किसी ने बताया नहीं, एक आधे लोगों के कमेंट आए सिर्फ कि ये टेस्ट शुरू किया जाए। तो आप लोग कमेंट कीजिए कि, कि आगे आने वाले समय में आप कौन सा टेस्ट आप देखना चाहते हैं। हाँ, ऐसा कोई डिमांड मत कीजिएगा जिसका ना बनाया जा सके। जैसे आप अभी हमसे कोई फिलोसफी का बना दीजिए, सोशोलॉजी बना दीजिए, तो वो नहीं हो पाएगा। जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी प्रश्न है तो वो उस पर जैसे बताइए हमें किस पे टेस्ट बनाया जाए, और पर्टिकुलर अगर जो टॉपिक बेस पे बनाया जाए, क्योंकि मैं आप सबकी राय के अनुसार ही आगे काम करूँगा, तो आप बताइए मुझे कि टॉपिक वाइज बनाया जाए तो किस टॉपिक को पहले सम्मिलित किया जाए। मान लीजिए मैं World Geography का नया टेस्ट बनाता हूँ, तो अगर टॉपिक वाइज बनाऊँ तो कौन से टॉपिक को बनाया जाए, उस पर आपसे प्रश्न मैं पूछूँ। मतलब मैं महाद्वीप पूछूँ तो सब महाद्वीप तो एक साथ नहीं पूछूंगा, पूछूंगा मान लीजिए एशिया से पूछूँ, यूरोप से पूछूँ, उत्तर अमेरिका से पूछूँ, दक्षिण अमेरिका, किससे प्रश्न बनाए जाएँ आपको ये बताइए कि उसी से ही मैं फिर प्रश्न दूँ फिर आपको। इस तरीके से आप कमेंट करके मुझे अपना कुछ व्यू दीजिए ताकि मैं आप लोगों के कमेंट को एनालिसिस करूँ फिर उसके हिसाब से।
आगे की कार्य योजना बनाई जाए, क्योंकि आप जान रहे हैं तीन मई तक आपको टेस्ट डेली सुबह ग्यारह बजे से आ रहे हैं, वो तो आएंगे ही आएंगे। इसलिए नए नए टॉपिक आप भी अपनी तरफ से दीजिए, नहीं तो फिर मेरा जो चल रहा है वो तो चलेगा ही। खैर मैं अपने स्तर पर बनाता रहूँगा। जैसे कल का Indian Geography, परसों का देखा जाएगा कौन सा बनेगा, अभी वो मैं कल आपको बता दूंगा कि परसों कौन सा टेस्ट बनाया जाएगा। तो उसी दृष्टि में जैसे मैंने, मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा MEDIEVAL HISTORY का भी जैसे पार्ट वन बन गया था, पार्ट टू बना दिया जाए, मॉडर्न हिस्ट्री का भी पार्ट टू बना देता हूँ, तो पार्ट टू वन पार्ट बन जाएंगे MEDIEVAL HISTORY modern history के भी। तो आने वाले समय में फिर आप रेडी रहिए World Geography part four के लिए, क्योंकि मैं जल्द ही आपके सामने World Geography part four भी लेकर के आऊँगा। तो आप लोग, मैं आपको बता दूँ कि World Geography के आप देखें संकलन देखें तो पच्चीस पच्चीस प्रश्न के तीन सेट हो चुके हैं, तो पचहत्तर प्रश्न आपके पास बहुत अच्छे तैयार हो गए हैं, आप उनको नोट किए होंगे काफ़ी अच्छा। आप, आप जो नोट किए तो उनको टेलीग्राम चैनल पे हमारे साथ शेयर जरूर कीजिए। बाकी आपको टेलीग्राम चैनल पे एक ऑप्शन भी आता है सीक्रेट चैट का भी, आप सीधे डायरेक्ट मुझे भी मैसेज कर सकते हैं आप, क्योंकि चाहें तो आप अगर जो आपका कोई पर्सनल क्वेश्चन है, आप चाहते हैं कि मैं आपको किताब वगैरह पूछना चाहते हैं या आपका कोई व्यू आपका कोई बताना चाहते हैं कुछ है, तो आप डायरेक्ट मैसेज उस तरीके से भी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपका रिप्लाई दे सकूं। तो फिलहाल उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।